हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं इस वीडियो में हरिद्वार के कुछ अच्छे धरमशाला के बारे में बताने जा रही हूँ, ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखे, ये जो मैंने लिस्ट बनाई है, ये इन हमारे पहले धरमशाला की ओर, ये रहा हमारा पहला धरमशाला नर्सिंग भवन, नर्सिंग भवन की खासियत यह है, कि अम में अपन मार्केट रोड में स्थित है, इसकी डिस्टेंस हरकी पॉरी से महज 400 मीटर है, ये रेलवे स्टेशन से इसकी दूरी 1.3 किलो मेटर है, औ और मनसा देवी से इसकी दूरी 200 मीटर है, और रूपवे से 100 मीटर, तो ये बहुत ही करीब है आपको मनसा देवी टेंपल घूमने से, यहाँ पर आपको एक डिस्पैंसरी भी मिल जाती है, यह देखो, यहाँ पर आपको छोटी कार पारकिंग मिलती है, और इसकी स्थापन राजा बहादूर सर ने कराई थी 1931 में, उन्होंने स्री लक्ष्मी नर्सिंग भवन मंदिर का भी स्थापना कराया था, साथी में यह आप देख सकते हो, टेंपल, यहाँ पर रूम स्पेसियस हैं, एसी रूम आपको मिल जाते हैं, इसके टारिफ 800 पर रूम है, यहाँ पर फूड आपको 150 रूपीज पर प्लेट मिलते हैं, यहाँ का नंबर मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वीडियो के अंध तक बने रहें, ताकि मैं आपको ऐसे ऐसे धरमशाला को भी दिखा सकूँ, जो की 5 स्टार होटल की तरह द मिलते हैं, इसलिए यहाँ पर आप एक बर आएं और देखें, अब हमारा दूसरा धरमशाला यह रहा पंचकुला धरमशाला, यह आपको हरकी पॉरी से लगबग 5 किलोमीटर डिस्टेंस पर है, यहाँ से स्टेशन लगबग 7 किलोमीटर डिस्टेंस पर है, यह धरमशाला आपको सांती कुंज के नजदीक में मिलेगा, यहाँ पर आपको एवरेज यानि 500 रुपए से रूम मिलना सुरू हो जाते हैं, यहाँ पर पार्किंग भी है, कार पार्किंग इजली अवलेबल हो जाती है, यहाँ के वाश्रूम बहुत ही स्पेसियस है, यहाँ आपको 100 हाइवे के सीन दिखाती हूँ, यह देखो, यह हाइवे यहाँ से दिखता है, बस हरकि पौरी से काफी डिस्टेंस होने के वज़ा से यह मेरे लिस्ट में थोड़ा पीछे है, चलिए, अब हम चलते हैं, अपने अगले दर साला की और, यह है महराजा अग्रिशिन धर्म साल यह दर्म साला काफी ही अच्छा है, यहाँ सफाई बहुत ही अच्छी है, यहाँ आप आओ, यह काफी स्पीसियस है, हरकी पौरी से यहाँ का डिस्टेंस लगबग 8.3 किलो मेटर है, और रेलवे स्टेशन से यहाँ का डिस्टेंस 11 किलो मेटर है, यहाँ पर आपको कार पा माता मंदिर की तरब से भी आ सकते हो यहां पर आपको एसी रूम 500 रुपैसे स्टार्ट हो जाते हैं अगर आप एक्स्टर बेड लगवाते हो तो 200 पर बेड बढ़ जाता है यहां पर आपको 80 रुपीज पर प्लेट खाना मिलता है यह काफी इस्पेसियस है यहां पर आपको प्राइबेट गंगा घाड भी देखने को मिलता है यहां पर आप आओ और चिल करो यह देखोगा तो चलिए चलते हम अपने अगले धरमशाला निसकाम सेवा ट्रस्ट की ओर हरकी पौरी से लगबद 3 किलो मीटर है यहां पर आपको सबसे अच्छी कार पारकिंग मिल जाती है यहां पर क्याफेटेरिया भी है यहां पर आपको ग्रूप में अगर आप आते हो तो 200-300 लोगों को एक साथ रुपने की वेवस्था भी की गई है यहां पर आप सथसंग क और यह काफी स्पेसियस है यहां पर आपको खाना बिल्कुल फ्री है यहां पर आपको एक कमरा 700 पॉर रुपीज मिल जाएगा यहां की टाहिल्स भी चमकती रहती है तो एक बार आप यहां पर जरूर आए और इसका लुफ्त उठाए यहां का खाना भी काफी स्वादिस्ट है तो चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले धरमशाला की तो अब हमारा अगला धरमशाला है अगरवाल भवन धरमशाला यहां पर आने के लिए आपको सबसे पहले भूपत वाला रोड में आना पड़ेगा हरकी पौरी से इसका डिस्टेंस लगबग 2.5 किलोमेटर है इसका टारिफ बहुत ही कम है 450 से यहां पर आपको एसी रूम मिलना स्टार्ट हो जाते हैं रेलवे स्टेशन से इसका डिस्टेंस 4.5 किलोमेटर है इसका कॉंटक नमबर मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी यहां पर काफी स्पीसियस सफाई सभी मेंटन होते हैं यहां प पर आने से पहले आप यहां पर ऑनलाइन बुकिंग फोन करके जरूर कर और हां यहां पर कोई ऑनलाइन बुकिंग नहीं होती है तो यहां पर आप किवल फोन करके ही बुकिंग करा सकते हो यह यह है हमारा अगला धरमशाला जो तिक जो कि अब तक का मेरा बैस धरमशाला है यह है नकलंग धरमशाला यहाँ पर नकलंग की तीन बिल्डिंग्स है यहाँ पर टोटल 133 कमरे हैं यहाँ पर खाना थ्री टाइम्स बिल्कुल फ्री है आप जितना भी खाओ वो चलेगा यहाँ पर चार लोगों के रुखने के लिए रूम के चार्जिस हैं फिफ्टीन हंड आओ एक बार यहाँ पर फाइफ स्टार का आपको अनुभव होगा आप यहाँ पर जरूर आए और यहाँ पर देखें काफी स्पेसियस है यह यहाँ का कैफेटेरिया है यहाँ सफाही बहुत ही मेंटेन होती है यह अभी तक का मेरा बेस धरमशाला रहा है तो एक बार आप यहाँ जरूर आए हरकी पार इसे इसका डिस्टंस 7.1 किलोमेटर है और स्टेशन से इसका डिस्टंस 10 किलोमेटर अगर आप हरी द्वार और इसी केस में मिलने वाली सुविधाओं के बारे में और जयनकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ से जरूर करें चलिए अब मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में थैंक यू